Hello friends, welcome to another video of stock market. Friends, DCM Shriram industries की लिमिटेड की ओर से जून क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है, जो कि स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों के रिजल्ट से हम लोग कवर करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपको स्टैंडअलोन और कंसोलिडेटेड दोनों के रिजल्ट साथ में दिख रहे हैं, लैक्स में नंबर्स दिए गए। पहले हम लोग स्टैंडअलोन कवर करते हैं। इनकम जो निकल के आया सेवन हंड्रेड इलेवन करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सेवन करोड़ था और जून ट्वेंटी वन क्वार्टर में फोर हंड्रेड सिक्सटी सिक्स करोड़ का इनकम था। कंपनी का income quarter on quarter, year on year दोनों के कंपेयर में तेजी देखने को मिला है। वहीं अगर प्रॉफिट अगर देखें तो सिक्सटीन करोड़ का प्रॉफिट है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सिक्सटीन करोड़ था और जून ट्वेंटी वन क्वार्टर में ट्वेल्व करोड़ का प्रॉफिट था। तो यहाँ पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर में वन लैक्स के अराउंड तेजी है, माइनर से तेजी है, मतलब लगभग कह सकते हैं कंपनी का जो रिजल्ट है पिछले क्वार्टर कंपेयर में एकदम एज it is देखने को मिला, बट ईयर ऑन ईयर में रिजल्ट्स बहुत ही अच्छा इंक्रीज किया है। ईपीएस यहाँ पे अगर देखेंगे कंपनी का, तो कंपनी की जो ईपीएस निकल के आया वन पॉइंट एट सेवन रुपीज़ का, पिछले क्वार्टर से माइनर से ग्रोथ है, बट पिछले साल से यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं अच्छा खासा इंक्रीज हो रही है, मतलब गाइस स्टैंडर्ड फाइनेंशियल रिजल्ट ठीक ठाक है, उतना अच्छा रिजल्ट निकल के नहीं आई है। एक्सपेंसेस के कारण कंपनी का प्रॉफिट्स में थोड़ा सा कमी आई है इस बार, जो कि इस बार की एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हुई थी पिछले क्वार्टर के कंपेयर में। अगर हम यहाँ पे कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट्स को कवर करें तो इनकम जो निकल के आया सेवन हंड्रेड इलेवन करोड़ है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सिक्स हंड्रेड फिफ्टी सेवन करोड़ था और जून ट्वेंटी वन क्वार्टर में फोर हंड्रेड सिक्सटी सिक्स करोड़ था। कंपनी का इनकम क्वार्टर ऑन क्वार्टर में और ईयर ऑन ईयर में दोनों में तेजी देखने को मिला है, लेकिन अगर प्रॉफिट्स यहाँ पे देखेंगे सिक्सटीन करोड़ की प्रॉफिट है, जबकि प्रीवियस क्वार्टर में सिक्सटीन करोड़ था, जून ट्वेंटी वन क्वार्टर में थर्टीन करोड़ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर के प्रॉफिट सेवनटीन लैक्स के अराउंड ही इंक्रीज हुआ है, लेकिन ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिट्स बहुत ही स्ट्रॉन्ग तेजी देखने को मिल रहा है। तो गाइस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट उतना अच्छा निकल के नहीं आया, एवरेज से रिजल्ट देखने को मिला है। EPS one point eight eight rupees का है, पिछले क्वार्टर से थोड़ा सा ग्रोथ है, लेकिन पिछले साल से यहाँ पे बहुत ही अच्छा इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है। अगर हम लोग यहाँ सेगमेंट वाइज रेवेन्यू की बात करें तो sugar, industrial fibres and related products और केमिकल्स, इन दोनों से रेवेन्यू जनरेट हो रहा है। डेटा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ये वाली पोर्शन स्टैंडअलोन है और ये वाली कॉन्सॉलिडेटेड पोर्शन है। गाइस देख सकते हैं कंपनी का इनकम अच्छी खासी ग्रोथ हो रही है, लेकिन प्रॉफिट्स में थोड़ा सा कमी आ रही है because of expenses. तो अब हम लोग वीडियो यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then bye bye.